नमस्कार, chanakya ias academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि क्या आप मानते हैं कि वाक एवं अभिव्यक्ति के अधिकार एवं तटस्थ सूचना संप्रेषण के मध्य एक बेहतर सामंजस्य की आवश्यकता है? और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है यह संबंधित है आज के संपादकीय से। आज तीन संपादकीय को शामिल किया गया है और ये तीनों संपादकीय gs paper सेकंड में पॉलिटी या राज व्यवस्था के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है Intemperate letter, इसे लिया गया है हिंदू से। दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है unpleasant spectacle, इसे भी लिया गया है हिंदू से। और तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है gagging media no solution, इसे लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से। तीनों संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पूर्व हम यह देखते हैं कि कल जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब क्या है। प्रश्न है कि निम्न में से कौन स्थल रुद्ध देश है? चार विकल्प हैं, A Armenia, B Azerbaijan, C Iran और डी रूस। इसका सही जवाब है ए आर्मेनिया। चलिए अब हम विस्तार पूर्वक एक एक संपादकीय पर चर्चा करते हैं। पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है Intemperate letter, इसका आधार है महाराष्ट्र के राज्यपाल का पत्र महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के नाम। तो महाराष्ट्र के राज्यपाल ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री को जो पत्र लिखा है वह पत्र विवाद का कारण बन चुका है। आखिर यह विवाद का कारण क्यों बना? तो विवाद के कारणों को अगर हम देखें तो उस पत्र में कई ऐसी बातें लिखी हुई हैं जो संवैधानिक पद पर आसीन एक व्यक्ति से आशा नहीं की जा सकती है। जरा सार रूप में यह देखते हैं कि आखिर उस पत्र में क्या लिखा हुआ है। राज्यपाल ने यह लिखा है कि लॉकडाउन के समाप्त हुए चार महीने हो गए और इन चार महीनों में महाराष्ट्र सरकार के द्वारा बार और रेस्तरां को खोल दिया गया, परंतु पूजा स्थल पर अभी भी पाबंदी लगी हुई है। तो क्या देवी देवता लॉकडाउन में रहने को अभिशप्त हैं, या महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री को कोई देव आदेश मिला है, या फिर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री अचानक सेकुलर हो गए हैं, जिस शब्द से कभी महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री को नफरत थी?
अब महाराष्ट्र के राज्यपाल का जो पत्र है, उस पत्र का जवाब दिया महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने। उन्होंने क्या लिखा है जरा वो देखिए। उन्होंने यह लिखा कि जैसे अचानक लॉकडाउन लगाना सही नहीं था, वैसे ही अचानक लॉकडाउन हटाना भी सही नहीं है। रही बात हिंदुत्व के अनुसरण करने की, तो हिंदुत्व का अनुसरण वो आज भी कर रहे हैं, और कि वो अनुसरण कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तो उसके प्रमाण की आवश्यकता उनसे नहीं है, मतलब महाराष्ट्र के राज्यपाल से नहीं है। अब यहां सवाल यह है कि राज्यपाल ने जो पत्र लिखा है, तो यह पत्र राज्यपाल ने अपने संवैधानिक पद के दायरे में होकर लिखा है या राजनीति से प्रेरित होकर लिखा है। तो यहां यह बात उल्लेखनीय है कि महाराष्ट्र के जो वर्तमान राज्यपाल हैं, उनके द्वारा कुछ ऐसे कार्य किए गए हैं जो संवैधानिक पद से इतर राजनीति से प्रेरित दिखते हैं। जैसे पिछले साल जिस प्रकार से महाराष्ट्र चुनाव के बाद उन्होंने देवेंद्र फडणवीस के नेतृत्व वाली सरकार को बनाने के लिए जिस त्वरित गति से उन्होंने शपथ ग्रहण की प्रक्रिया को संपादित कराया, वह उनके इरादों को स्पष्ट करता था। वहीं आगे यह भी महत्वपूर्ण बात है कि संवैधानिक पद पर आसीन व्यक्ति के द्वारा ऐसे विचारों की अभिव्यक्ति कितनी जायज है। वहीं अगर हम राज्यपाल के पद के कार्य की बात करें तो राज्यपाल का कार्य सरकार चलाना नहीं है, बल्कि सरकार संविधान के अनुसार चल रही है या नहीं चल रही है यह देखना है और इसको सुनिश्चित करना है। वहीं अगर हम महाराष्ट्र सरकार के लॉकडाउन से संबंधित निर्णयों की समीक्षा करें तो महाराष्ट्र की सरकार गृह मंत्रालय के द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों का ही पालन कर रही है। वहीं महाराष्ट्र में कोरोना से होने वाली जो मृत्यु है उसकी संख्या सर्वाधिक है। तो ऐसे में महाराष्ट्र सरकार अगर यह निर्णय लेती है कि पूजा स्थलों पर जो पाबंदियां हैं वो बनी रहे, तो यह अनुचित नहीं है। वह इसलिए क्योंकि ऐसे स्थानों पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो या पालन करवाना उतना आसान नहीं है। वहीं अगर हम धर्मनिरपेक्ष शब्द की बात करें तो हमें यह पता है कि संविधान की प्रस्तावना में बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा स्पष्ट रूप से धर्मनिरपेक्ष शब्द को शामिल किया गया। अब राज्यपाल के द्वारा जिस तरीके से सेकुलर शब्द का इस्तेमाल किया गया है वह काफी चिंताजनक है।
और सबसे महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि भारतीय संविधान में जितने भी संवैधानिक पद हैं उन पदों की प्रकृति धर्मनिरपेक्ष है और इन पदों पर आसीन व्यक्तियों के द्वारा जो भी नीति बनाई जाती है या जो भी निर्णय लिए जाते हैं तो उनसे यह अपेक्षा रहती है कि उसका आधार धर्मनिरपेक्ष हो। वहीं महाराष्ट्र के राज्यपाल के लिए भी यह आवश्यक है कि वो अपने उस शपथ और प्रतिज्ञान को याद करें जिसके आधार पर उन्होंने राज्यपाल के पद की शपथ ली थी। महाराष्ट्र कोरोना के विरुद्ध संघर्षरत है और इस परिस्थिति में किसी भी प्रकार का राजनीतिक हस्तक्षेप या किसी भी प्रकार का सांप्रदायिक एंगल या कोरोना के विरुद्ध महाराष्ट्र के संघर्ष को कमजोर कर सकता है। तो इन स्थिति और परिस्थिति को देखते हुए यह आवश्यक है कि महाराष्ट्र में जो भी व्यक्ति जिन संवैधानिक पदों पर आसीन है उन संवैधानिक पदों से संबंधित जो भी कार्यभार है उन कार्यभार को निभाएं। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है unpleasant spectacle. और इस संपादकीय का आधार है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन रेड्डी का पत्र, और यह पत्र उन्होंने लिखा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को। इस पत्र के द्वारा उन्होंने सर्वोच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश और आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री नायडू पर भ्रष्टाचार, राजनीतिक पक्षपात और सरकार गिराने का आरोप लगाया। इतना ही नहीं, इस आरोप के दायरे में आंध्र प्रदेश के उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को भी शामिल किया गया। यहां सबसे चिंताजनक बात यह है कि आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का जो पत्र सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को लिखा गया था वह सार्वजनिक हो चुका है। अब यहां पर यह बात कि आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को आखिर इसमें क्यों शामिल किया गया, तो जरा उसका कारण देखें कि आंध्र प्रदेश के लिए जगन सरकार की तीन राजधानियों की योजना को उस समय झटका लगा जब हाईकोर्ट ने प्रशासन के विकेंद्रीकरण के आधार पर उस पर रोक लगा दी। यह तो हुआ पहला कारण। उसी तरह दूसरा कारण सुनिए कि इसी साल के शुरू में हाईकोर्ट ने सरकार को एन रमेश कुमार एन रमेश कुमार को बतौर राज्य चुनाव आयुक्त बहाल करने का निर्देश दिया था, जिसके बाद राज्य सरकार ने उच्चतम न्यायालय का रुख किया। उच्चतम न्यायालय ने हाईकोर्ट के निर्देश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया।
रमेश कुमार ने, जिन्हें नायडू शासन में नियुक्त किया गया था, कोविड 19 महामारी का हवाला देते हुए स्थानीय निकायों के चुनाव टालने का फैसला किया था। वहीं आगे देखें कि हाईकोर्ट ने राज्य सरकार के उस आदेश को भी खारिज कर दिया जिसके तहत सभी सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से छह तक अंग्रेजी माध्यम को अनिवार्य कर दिया गया था। तो ये और भी कई सारे कारण यहां पर मौजूद हैं जिसके कारण आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को भी इन आरोपों में शामिल किया। वहीं आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय ने यह निर्देश दिया है सीबीआई को कि वह उन शिकायतों की जांच करें जिसमें न्यायपालिका और उसके साथ-साथ व्यक्तिगत न्यायाधीश के विरुद्ध सोशल मीडिया पर जो अपमानजनक पोस्ट किया गया है। वहीं अगर हम देखें, सरकार के संदर्भ में आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय का यह भी कहना है कि कोर्ट के विरुद्ध, मतलब कि उच्च न्यायालय के विरुद्ध जो लोग कार्य कर रहे हैं उसको गिरफ्तार करने में पुलिस आनाकानी कर रही है और ये ऐसे लोग हैं जो वाईएसआर कांग्रेस से संबंधित हैं, मतलब ये कि जगन रेड्डी जिस दल से आते हैं उससे। वहीं मुख्यमंत्री के विरुद्ध जो लोग राजनीतिक गतिविधियों में लिप्त हैं तो पुलिस उनको गिरफ्तार कर रही है। तो मतलब यहां पर यह है कि यह जो विवाद दिख रहा है आंध्र प्रदेश में, इस विवाद का कारण है परस्पर आरोप। परस्पर आरोप का मतलब यहां पर क्या है कि सरकार यह कहती है कि उच्च न्यायालय सरकार के विरुद्ध शत्रुतापूर्ण रवैया अपना रही है। वहीं न्यायाधीशों का यह कहना है कि जो सरकार है वह उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के विरुद्ध राजनीतिक गतिविधियों को संचालित कर रही है। तो अब यहां पर उचित तो यह होगा कि जितने भी निर्णय या न्यायिक निर्णय उच्च न्यायालय के द्वारा लिए गए हैं उसे राजनीतिक चश्मे से ना देखा जाए। अब यहां एक महत्वपूर्ण प्रश्न भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष है। वह प्रश्न यह है कि आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा जो पत्र लिखा गया है आखिर उसके साथ किस प्रकार का व्यवहार हो, क्योंकि उस पत्र को एक निर्वाचित प्रतिनिधि के द्वारा लिखा गया है तो इस आधार पर उसकी अनदेखी नहीं की जा सकती। लेकिन इसके अलावा यह जो पत्र लिखा हुआ है वह कहीं ना कहीं एक असंतुष्ट याचिकाकर्ता के द्वारा भी लिखी गई है, तो ऐसा ना हो कि उसको अनुचित श्रेय दिया जाए।
तो कुल मिलाकर अभी बात यहां पर यह है कि समस्या न्यायिक पूर्वाग्रह के आरोप की है और यह जो न्यायिक पूर्वाग्रह का आरोप न्यायाधीशों पर लग रहा है यह चिंताजनक है। तो उचित कदम तो यह होगा कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा यह जो पत्र है उसके जांच के जो आदेश दिए जाएं वह सर्वोच्च न्यायालय की आंतरिक प्रक्रिया के द्वारा दी जाए, ना कि किसी बाह्य प्रक्रिया के द्वारा। और यह जो परस्पर दोषारोपण लग रहा है उस परस्पर दोषारोपण को जल्द से जल्द समाप्त किया जाए। और न्यायाधीश अरुण मिश्रा की अध्यक्षता वाली पीठ ने जिन तीन प्रश्नों को उठाया था उस पर जल्द से जल्द विचार किए जाने की आवश्यकता है। आखिर वो तीन प्रश्न आखिर हैं क्या? पहला प्रश्न यहां पर यह है कि यदि जजों के भ्रष्टाचार से संबंधित अगर कोई सार्वजनिक बयान दिए जाते हैं तो फिर उन बयानों का आकलन किन परिस्थितियों और किन आधारों पर किया जाए। दूसरा कि अगर न्यायाधीशों के ऊपर उनके आचरण से संबंधित आरोप लगाए जाते हैं तो फिर उसके शिकायत की प्रक्रिया क्या हो। फिर तीसरा कि सेवानिवृत्त जो न्यायाधीश हैं उनके ऊपर जो भ्रष्टाचार का आरोप लग रहा है तो क्या यह आरोप सार्वजनिक रूप से लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए। तो इन प्रश्नों पर विचार किए जाने की आवश्यकता है ताकि आम जन का विश्वास न्यायपालिका के प्रति जैसे पहले था वैसे ही भविष्य में भी बना रहे। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे संपादकीय की ओर। तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है gagging media no solution. इसका आधार है सुशांत सिंह मौत पर मीडिया के द्वारा किया जाने वाला व्यवहार। अब मामला यह है कि अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने सुप्रीम कोर्ट में यह बात कही कि वर्तमान समय में मीडिया अपनी सीमा का उल्लंघन कर रही है। मीडिया चाहे वो प्रिंट हो या इलेक्ट्रॉनिक हो, ये दोनों विचाराधीन मामले, मतलब कि ऐसे मामले जिस पर अभी न्यायपालिका में सुनवाई हो रही है उस पर ये इस प्रकार की टिप्पणी करते हैं जिसमें ऐसा लगता है कि मीडिया खुद से ट्रायल कर रही है और जिसे मीडिया ट्रायल की संज्ञा दी जाती है। मीडिया ट्रायल का अर्थ है कि किसी अपराध से संबंधित व्यक्ति या आरोपी को या तो मीडिया अपने स्तर से दोषी सिद्ध करती है या उसे निर्दोष साबित करती है। और यह जो मीडिया ट्रायल आज के समय में चल रहा है तो ऐसी आशंका है कि मीडिया ट्रायल प्रभावित कर सकती है ना केवल आम लोगों को बल्कि न्यायाधीश को भी।
और मीडिया ट्रायल जो अभी चल रहा है, यह दोनों मतलब कि आरोपी और न्यायिक संस्था, इन दोनों के अधिकारों का उल्लंघन कर रही है। इसीलिए यह आवश्यक है कि, जैसा कि के के वेणुगोपाल ने कहा कि इसलिए यह आवश्यक है, इस बात की आवश्यकता है कि भारतीय संविधान द्वारा दिए गए अभिव्यक्ति के अधिकार और अदालत अवमानना कानून, इन दोनों के मध्य सामंजस्य स्थापित हो। अब अगर हम वास्तविक स्थिति की समीक्षा करें तो इसमें कोई दो राय नहीं कि वर्तमान में मीडिया अपनी भूमिका का निर्वाह उत्तरदायित्वपूर्ण तरीके से नहीं कर रहा है और वहीं मीडिया के सूचना प्रेषण में जो कमी है, इस कमी को और बढ़ा देता है कौन? सोशल मीडिया। मतलब ये सोशल मीडिया की भूमिका भी वर्तमान समय में उत्तरदायित्वपूर्ण नहीं है। तो आवश्यकता इस बात की है कि मीडिया की कार्यप्रणाली में सुधार हो और इसके लिए यह भी जरूरी है कि न्यायपालिका ठोस कदम उठाए, परंतु लोकतंत्र के लिए यह महत्वपूर्ण है कि स्वतंत्र मीडिया अपना कार्य करती रहे ताकि जनहित से संबंधित जो निष्पक्ष और विवेकपूर्ण सूचना है वह लोगों तक पहुंचे। और इसके लिए यह जरूरी है कि सर्वोच्च न्यायालय पूर्व में दिए गए अपने निर्णयों को आधार के रूप में प्रयोग करे। चलिए देखते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय ने पूर्व में कौन-कौन से महत्वपूर्ण निर्णय दिए हैं। एक मामला है ए के गोपालन बनाम नूरुद्दीन मामला। तो ए के गोपालन बनाम नूरुद्दीन मामले में मीडिया के संदर्भ में सर्वोच्च न्यायालय ने यह बात कही कि मीडिया का वैसा स्टेटमेंट जिससे निष्पक्ष सुनवाई को खतरा हो तो उस पर रोक लगा देनी चाहिए। वहीं राम अवतार शुक्ला बनाम अरविंद शुक्ला, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही कि अवमानना कानून को इसलिए रखा गया है ताकि विधि की सम्यक प्रक्रिया को स्थापित किया जा सके। वहीं सहारा बनाम सेबी मामला, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही कि अगर मीडिया ट्रायल न्यायिक प्रक्रिया के मार्ग में बाधा उत्पन्न करता है या मीडिया ट्रायल न्यायिक प्रक्रिया के मार्ग में एक बाधक के रूप में वर्गीकृत होता है तो फिर यह न्यायिक अवमानना के दायरे में आता है। परंतु सुप्रीम कोर्ट ने इसी मामले में यह भी बात कही कि कोई मीडिया रिपोर्टिंग अवमानना की श्रेणी में आती है या नहीं आती है, इसके लिए जांच भी किए जाने की आवश्यकता है। तो जहां सुप्रीम कोर्ट मीडिया की स्वतंत्रता को बनाए रखे, वहीं यह भी आवश्यक है कि मीडिया अपने उत्तरदायित्व को सुनिश्चित करे।
तभी संविधान प्रदत्त वाक एवं अभिव्यक्ति के अधिकार का जो लक्ष्य है उस लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। चलिए अब हम देखते हैं आज का प्रश्न क्या है। आज का प्रश्न है कि भारत में विधि की किस प्रक्रिया को शामिल किया गया है? ए, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, बी, विधि की सम्यक प्रक्रिया, सी, ए और बी दोनों, और डी, इनमें से कोई नहीं। कमेंट सेक्शन में आपके उत्तर की अपेक्षा रहती है। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.